नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं अच्छे ही होंगे। दोस्तों, आज हम बनाएँगे मिक्स वेज अचार। तो इसके लिए हमने गोभी, मूली, गाजर, हरी मिर्च और मटर लिया है। तो सबसे पहले हमने गोभी को, गाजर को और मूली को छील के और अच्छे से धुल के और फिर हमने इस तरह से काटन के कपड़े फैला दिया था और उसके बाद हमने उठा के इसको कट करके सारा देखिए रख लिया है। अब हम इसका अचार बनाएँगे। तो इसके लिए मैं इस सबको ले चलती हूँ और एक बड़े से बर्तन में डाल के और इसमें हम डालेंगे नमक और नमक डाल के और अच्छे से मिक्स करके इसको आप रात भर के लिए आराम से रख दें। वैसे आप चाहें तो 24 घंटे भी रख सकते हैं, लेकिन रात भर अगर आपने छोड़ दिया तो जितना भी इसका पानी है वो निकल जाएगा। तो हमने देखिए एक बड़ा सा भगोना लिया है और उसमें हमने सारी सब्जियों को डाल दिया है और इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच नमक। तो हमने थोड़ा सा मिक्स कर दिया ताकि सारी सब्ज़ियाँ आपस में मिक्स हो जाएँ। अब दो चम्मच हमने इसमें नमक डाल के और अच्छे से इसको हमको मिक्स कर देना है ताकि पूरे में हमारा जो नमक है मिक्स हो जाए। और उसके बाद हमने इसको ढक के और पूरी रात इसी तरह से छोड़ दिया था। अब ये सुबह के समय हमने देखिए इसको खोल दिया है, पानी जितना है उसका नीचे जो है बैठ गया है। अब हम क्या करेंगे कि एक छन्नी लेंगे और उसमें थाली के ऊपर छन्नी को रख के और इसमें से सब्जियाँ हम निकालेंगे। तो इसमें हमने छन्नी में इसको इसलिए रखा है क्योंकि हम गोभी को हल्का सा बॉयल करेंगे भाप के ऊपर। तो मैं सारा जो गोभी है उसको मैं एक एक करके निकाल ले रही हूँ और बाकी सब्जियों को हम अलग से दूसरे बर्तन में निकालेंगे। तो देखिए सारे गोभी हमने निकाल लिए हैं और अब हम जो गाजर और मूली है उसको हम अलग रखेंगे और मटर को अलग कर देंगे। तो अभी मैं पानी से निकाल रही हूँ थाली में और जब थाली में मैं निकाल लूँगी तब हम गाजर और मटर और मिर्चे को अलग कर लेंगे। तो मटर को हम थोड़ा सा बॉयल करेंगे, इसलिए गाजर और मूली और मिर्च को अलग करेंगे। तो ये थाली जो हमने रखी है इसमें हम सारे मटर को और मिर्च को और गाजर को निकाल लेंगे और मटर को हम अलग कर देंगे ताकि हम गो, गोभी के साथ उसको बॉयल कर सकें। तो इसको हम सारा इसी तरह से देखिए निकाल लेंगे और मटर को हम डाल देंगे छन्नी में। तो देखिए गाजर, मूली और मिर्च को हमने अलग कर दिया है, मटर को अलग कर दिया है। अब मटर को गोभी में डाल देंगे और इसको हम बॉयल करने के लिए रख देंगे। इसके ऊपर से हम डाल देंगे ताकि दोनों साथ साथ बॉयल जाए। मटर को बहुत कम समय लगता है बॉयल होने में, तो इसलिए हमने इसको ऊपर से रखा है और गोभी को हमने नीचे रखा है। अब पानी हमने रख दिया है, पानी हमारा बॉयल हो रहा है, उसी के ऊपर हम इसको रख देंगे ताकि ये अच्छे से थोड़ा सा बॉयल हो जाए और कच्चापन ना रहे इसमें। इसी तरह से हम इसको पाँच से सात मिनट तक बॉयल कर लेंगे और आप देख लीजिए कितने अच्छे से हो चुका है। अब इसको हम उतार लेंगे और इसको हम कपड़े पे फैला देंगे। तो गाजर और मटर गोभी सबको हम एक साथ फैला देंगे। तो एक कपड़ा हमने कॉटन का फैला दिया है, उसी के ऊपर हम इसको फैला दे रहे हैं। अब इसको अच्छी तरह से सुखा देना है। इस तरह से बनाने से क्या होता है, इसकी सेल्फ लाइन बढ़ जाती है। अगर आप चाहें तो इंस्टेंट भी बन जाता है, लेकिन थोड़ा सा मेहनत करने पे इसकी सेल्फ लाइन बढ़ जाती है। तो इस तरह से आप बनाया करें। अभी मसाले हमने लिए हैं जिसमें धनिया है, लाल मिर्च है, मेथी है, जीरा है और सौंफ है। इन सबको हम धीमे आंच पे भून लेंगे। मध्यम आंच पे ही भूने धीरे धीरे ताकि अच्छा सा इसमें फ्लेवर आए और ये जले ना। अब ये अच्छी तरह से भून गया, इसको हम निकाल लेंगे और इसी पैन को रखेंगे हम और इसमें हम सरसों का तेल डाल देंगे ताकि ये गर्म हो जाए। जब ये गर्म होके थोड़ा सा ठंडा होगा तब हम इसमें कुछ और मसाले डालेंगे। तो देखिए ये गर्म हो गया है और इसी तरह से छोड़ देते हैं। थोड़ी देर बाद हम इसमें कुछ मसाले हैं जिसको हम इसमें डालेंगे। तो इतना गर्म होना चाहिए कि वो मसाले हमारे थोड़ा सा पक जाएँ। तो इसमें देखिए हमने हींग लिया है और कलौंजी लिया है और ये कश्मीरी लाल मिर्च है जिससे हमारा कलर बहुत अच्छा आएगा। तो सबसे पहले हमने डाल दिया कलौंजी और उसके बाद हम ये हींग और मिर्च को भी डाल देंगे। तेल बहुत ज़्यादा गर्म ना रखें आप, क्योंकि अगर ज़्यादा गर्म होगा तो ये जल जाएगा। अब ये अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। तो जो हमने गाजर, गोभी, मटर ये सबको हमने सुखा के रखा था, इसमें हमने डाल दिया है और अच्छी तरह से इसको हम मिक्स कर देंगे। इसमें हम थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे और नमक थोड़ा सा डालेंगे और जो मसाले हमने बना के रखे हैं उसको भी हम इसमें डाल देंगे। नमक आप थोड़ा सा सोच समझ के डालें, क्योंकि पहले भी नमक हमने डाला हुआ है तो काफ़ी हद तक उसमें मिक्स हो गया होता है नमक। जब हम रात भर छोड़ते हैं तो वो नमक को ऑब्जॉर्ब कर लेता है, इसलिए आप थोड़ा सा हिसाब से ही नमक डालें। अब इसको सबको अच्छे से मिक्स कर देना है और उसके बाद इसको एक जार में भर के और आप पाँच सात दिन इसे धीरे धीरे इसको धूप में रखें और उसके बाद ये अच्छे से तैयार हो जाएगा। और जब ये सूखी हुई मूली होती है इसमें, वो बहुत अच्छा सा उसका स्वाद आता है, क्योंकि वो थोड़ा सा स्टिकी हो जाता है ना, उसको जब खाइए तो बड़ा अच्छा लगता है। तो देखिए सबको हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हमने इसमें तीन चम्मच वाइट विनेगर डाल दिया है, क्योंकि वाइट विनेगर से इसमें खटापन भी आएगा और ये जल्दी ख़राब भी नहीं होगा। अब अच्छी तरह से इसको मिक्स करके और फिर हम एक शीशे के कंटेनर में इसको रख देंगे। तो चलिए इसको हमने मिक्स कर दिया है, अब हम इसको जार में भर देते हैं।
तो देखिए, जार को हमने पहले से इसको अच्छी तरह से साफ़ करके और सुखा के रख लिया था, क्योंकि अचार ज़्यादातर पानी के संपर्क में आने से ही ख़राब होता है या फिर आप गंदे संदे हाथ उसमें डाल दे तब ख़राब होता है। अब इस सबको हम इसी में भर देंगे और इसको पाँच सात दिन हम इसी तरह से बंद करके धूप दिखाएंगे ताकि अच्छी तरह से गल जाए, क्योंकि थोड़ा सा हमने जो सुखाया है वो जब अच्छी तरह से गल जाएगा तभी ये खाने में अच्छा लगेगा। तो आपको अचार की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा। फिर मिलेंगे इसी तरह के हेल्दी और टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक।